राजधानी भुपाल की गोविंद पूरा थाना इलाके में करीबन डेड़ दर्चन मोटर साइकल चोरी करने का मामला सामने आया है जिसमें पुलिस ने चोरी करने वाले आरोपी समय तीन और लोगों को गिरफतार किया है इसी के साथ पुलिस ने चोरी की गई 16 मोटर साइकल और आरोपी की द्वारा किष्ट पर खरीदी गई एक महंगी मोटर साइकल को भी बरामत किया है दरसल आपको पता दे राजधानी भुपाल के आयस बीटी से लगातार दो पहिया वानों की चोरी होने की घटनाय सामने आ रही थी जिसको लेकर पुलिस ने सक्त चेकिंग अभियान चलाया इस दोरान पुलिस ने सतीश शर्मा नामक युवा को गिरफ़तार किया है और जिससे चोरी की एक मोटर साइकल भी बरामत कर ली पिछलो दूनों आई एस बीटी पे बाइक चोरी की काफी गटनाय बढ़ गई थी जिस पे गोविन पूरा टीम थानी की टीम लगी हुई थी जिसका मार जर्जन हमारे अडिशनल डीसीपी जी महावीर मुजाले जी और दीपक एसीपी कर रहे थे तो हमारी टीम ने लगातार दो-तीन महीने से प्रयास रथ थी कि इसमें इसका सुराग लगे तो कुछ सुचना तंत्र भी विक्सित किया गया और इसे इसको चोर को जो पकड़ा गया है उससे सतरा मोटर साइकल बरामद हुए है जो करीप 21 लाग का मसरूगा है जिसमें तेरा जो मोटर साइकल है ये गोविलपुरा ठाने की है जिसमें अपया तरस्ती बाकी एक एक मो आएसबीटि में चुंकि पार्के मगेरा नहीं है और काफी बड़ा एरिया है और यहां से वह एक मोटर साइकल करके ले जाता था और इसने जो मोटर साइकल बेची है उनको तीन आरूपिम को भी इसमें आरूपिम बना आ गया है जिससे साथ मोटर साइकल इंको बेची है इसके जो मोटर साइकल बेचने से जो पैसे इसको मिले है इसने एक बुलेट मोटर साइकल भी पैसे से खरी दी है उसको भी जब्त किया गया इस प्रकार टोटल टेरा गोविनपुरा थानी टीम की जो कि आई-ई-एस-बी-टी पे हमारी जो बीट जिनकी थी इसमें प्रध सब इंस्पेक्टर गजराज नीलेस पठील और प्रधान आरफ्चक कुवे भदरिया आरफ्चक अफ्तार जिंगुर्जर आरफ्चक सुवास्त ओमर और आरफ्चक लोकें से इनकी आमातरपूर भूमिका इसमें आ रही है इनाम तो जो क्राइम में अच्छा काम करते हैं उसमें हम अपने स्थर पे इनको देंगे और बाकी इसमें उद्गोसित नहीं था कोई भी इनाम तो भी अलग अलग समय पे अलग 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 टाइम पे इनकी एफाईयर हुई है जो भी कॉमन हम कैस रिवार्ड़स टीम को इसे पुरस्कत करेंगे इसके लाग पर इसके लाग जाएश तेखिए हैं कि अभी तो अभी इतना ही इसमें बरामद हुई यह भी प्यार लेकि और इसमें कारवाई करेंगे पूस्ताज जारी करेंगे अभी तक तो